तो हलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल आज देखे फ्रेंड्स मैं आप लोग के लिए बहुत ही खुब सूरत यह देखिए बेबी कैप लेकर आए हूँ इस बेबी कैप को फ्रेंड्स आप बेबी बॉय बेबी गल दोनों के लिए यूज कर सकते हैं इस कैप को आप अपने के लिए भी बना सकते हैं जेंच के लिए भी बनाते बना सकते हैं सिंगल कलर में इसको देखिए मैंने फ्रेंड्स न्यूबॉर्ण बेबी से लेके तीन से चार मंद के लिए बनाया हुआ है बहुत इजी है इसको बनाने के लिए मैंने आप इस 75 फन दे लिए हैं पहले मैं तो इसके पहले आप लोग को याद होगा मैंने बेबी सॉक्स बनाया था सेमगार में परपल और वाइट कलर में तो इसी कर सेट मैंने बनाया है फ्रेंट्स देखे कितना खूद सूरत लग रहा है अगर आप लोग चाहते हैं अगर आप लोग के पास इतना चोटा बेबी है न्यू बॉर्न बेबी से लेकि चार-पांच मन्त के लिए है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताईए फिर मैं इसको गिवे कर सकती हूँ अगर मेरे आप लोग पास के रहेंगे करीब के रहेंगे तो मैं इसको गिवे कर दूँगी यानि आप लोग को मैं इसको कोरियर कर दूँगी आप वहां से जाके ले लेंगे तो देखिए, बहुत ही प्यारा है, मैंने यही सोचा था, यही दोनों सेट बना के, मैं इसको आप लोग को दे दूंगी, किसी एक को, देखिए, कितना खूब सूरत लग रहा है, ताकि आप लोग भी इसको पहनाईए, अपनी बेवी को बहुत ही प्यारा लगेगा, यह बरूर बताए, आप लोग अपना कमेंट करते रहे हैं, कि मेरे से कहां पे आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है, यह आप इसके बाद क्या बनाना चाते हैं, यह देखिए, निव और बेबी से लेके आप इसको 6 मेंद के लिए भी पहना सकते हैं, तो यह मुझे वीडियो बनाना था इसलिए काफी छोटा मैंने बना लिया है तो ये दोनों मैंने स्टेट बना लिया मैंने का किसी को भी दो तो दो स्टेट बना के मतलब ये सॉक्स भी और कैप भी तो बहुत ही अच्छा रहेगा ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है तो फ्रेंट्स आप लो वाला यह design बनाना बताया है यह आप लोग को मैंने कई बार बताया है और इसका भी design का link mention कर देंगे आप लोग हाँ से देख लिजिएगा check out कर लिजिएगा description box में उसके बाद देखे फ्रेंट्स यह मैं new born baby से लेके 3-4 महिने के लिए बना रही हूं baby के लिए इसके पहले मैं आप लोग को इसका सॉक्स भी बनाना बताया था सेम इसी कलर में उसी का सेट में यह baby कैप भी बना रही है बहुत सिंपल है आप एक दिन में एक से दो घंटे में इसको बना कर तयार कर सकते हैं तो अब इसको क्या करना है इतना बनाने के बाद इसकी length 6-7 inch हमने रखी हुई है अब हम इसको घटाएंगे अब इसके फंदे को हमने घटाएंगे अब देखे फ्रेंड्स यह वाली white वाली डिजाइन हमने एक दो तीन तीन रखी है तो एक डिजाइन हमें आप पांच पांच देखे white वाले एक दो तीन चार पांच पांच लाइन यानि दस लाइन के हम अब पीछे की साइड से देखिए हम फंदे को कैसे कम करेंगे तो यहां पर हम फंदे को कम करेंगे उसके लिए हमने क्या करना है देखिए फ्रेंट्स हम पीछे की साइड आगा है पीछे की साइड से हम फंदे को कम करेंगे टोटल यहां पर हमने 75 फंदे रखे हुए हैं आप और बड़ा बनाना चाते हैं, 6 महने या 7 महने के लिए बनाना चाते हैं, तो आप यहाँ पर 80 फंदे डाले, 100 भी फंदे डाल सकते हैं, तो यह मैं new one baby से लेके, 3-4 मंद के लिए बना रही हूं, तो यहाँ पर देखिए, यह हम 2 फंदे का एक करेंगे, पीछे की साइड से हम स 2 फंदे का एक कर रहे हैं, बहुत सरल है, आप ऐसे ही पट्टी बना के, मतलब 100 या 1500 के फंदे डाल के, फिर आप यही प्रोसेस कर सकते हैं, अगर आप बड़ा साइज बनाना चाते हैं, और नहीं तो यह 3-4 मंद के लिए आप ऐसे ही 75 फंदे डाल के, फिर आपने दो अंग रहे हैं उपर का, ताकि यह हमारा सेफ सही आए, इसलिए हम इसको ऐसे 2-2 फंदे को एक एक साथ बुन के घटाएंगे, यह देखिए, 2 फंदे को हमने एक साथ बनाया, फिर यहां पे 2 फंदे का एक साथ बनाएंगे, चलिए ऐसे ही पूरी रोह हम यह पीछे की साइड से ब इसको हम आगे की साइड से हम सीधे सीधे बना रहे हैं, यह देखिए, सभी फंदे को हम सीधा सीधा बनाएंगे, आगे की साइड से हम कोई फंदा घटा बढ़ा नहीं रहे हैं, वह सीधा सीधा बनाएंगे, देखिए फ्रेंट्स हम पीछे की साइड आगे हैं, फिर हमने पीछे की साइट वही प्रोसेस करना है यानि दो फंदे का एक करना है फिर से हम दो फंदे को एक साथ बुनेंगे पीछे की साइट से हम यही करेंगे और आगे की साइट से सिंपल सीधा सीधा बनाएंगे कोई भी फंदे हमने घटाना नहीं है पीछे की साइट से देखिए फ देखिए सबी फंदे को हम बना रहे हैं, बुन रहे हैं सीधा सीधा आगे की साइट से, पीछे की साइट से दो फंदे का एक कर रहे हैं, तो ये हमारा टॉप का बन रहा है, यानि कैप जो हम बेबी कैप बना रहे हैं, बेबी के लिए टोपी बना रहे हैं, उपर की साइट का ये बन र साथ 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 बनाएंगे हैं अगर आप डिजाइन में बना रहे हैं तो डिजाइन भी अपने आप अरजिश्ट ऐसे ही करना पड़ेगा ऐसे फिर हम पीछे की साइट से दो दो फंदे का एक एक करेंगे अब देखे फ्रेंड्स हमने आपे हमारे बहुत कम फंदे रह गए हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस दस फंदे हमारे रह गए हैं 10-12 भी फंदे आपके बच सकते है, 15 भी फंदे बच सकते हैं, इतना फंद हम देखने के बचने के बाद, आवग देखे हूं, फंदे स्वी पे उतारेंगे, सभी फंदे को हमने वन्ने सुई पर उतार लेना है कितना इजी है फ्रैंट्स सारे डिजाइन की मैं लिंक मेंसन कर दूंगे तो आप लोग एक एक करके देख सकते हैं ताकि आप लोग अच्छे से बना लें यहाँ पर देखे हमने सुई में डालने के बाद इसको ऐसे हम एक एक करके फंदे को निकाल लेंगे करेंगे इसको एसे उल्टा कि साइड हमने के इसको 15 करनी एह तो इसको उल्टा से तीन बार निकाल देंगे ताकि इह हमारा फंदा यहां से निकले ना यहां पर देखिए 2-3 बार हम यहीं पर ऐसे की सिलाई कर लेंगे यानी नौट वाली सिलाई लगा देंगे मैं इसे टाइट ली याकि हम पीछे कि साइट सारी आगे की साइट से करेंगे तो देखिए यहां पर हमारा होल नहीं रहेगा काफी अच्छा भी इसका सेब भी आ ज प्रचाइज करना है यानी वाइट वाला पट्टी वाली पट्टी सफएद के साथ बैगनी के साथ रहनी चाहिए और बैगनी वाली पट्टी की साथ रहनी चाहिए तब हमारी ये बराबर सिलाई आएगी। तो चलिए इसके ये सिलाई कर लेते हैं, एक बार आप लोग देख लिजिये हम सिलाई कैसे करेंगे.. है तık नौरमल सिलाई आपनी करनी है जैसे आप करते हैं दोनों कलर के धांगे में से एक कलर का आप चाहें जो भी लगा सकते हैं हिंए यह आपे हम ने टॉप पर बैघनी वाला ही लगाये था तो इसलिए हम यहां पर पैचनी कलर का अंहीं उनको यूच कर रहे हैं कि देखिये ऐसे नॉर्मल सिलाई लगाते हुए जाना है चल जिए इसके सिलाई कर लेते हैं तो के फ्रांट समनी किस्फिलाह यहां तक कर दी है अब is क्या सिधा करेंगे यह देखिए हैं जो हमने हैं पर सिलाई की थी उपर के साइड देखिए कहीं भी आपर गैपिंग नहीं है यानि जाली टाइप का कहीं नहीं बनके आए हैं यह देखिए कितनी खुबसूरत कैप बनके आई हैं फ्रेंट्स यह देखिए कितनी अच्छी लग रही है यह कैफ ऐसे बन के आया है तो आप इसे बड़े साइज में बना सकते हैं काफी आप れ下次ह देखिए के निशार्य बना रहें या चोटी नहीं लगाना चाहते हैं तो देखिए तो वीडियो को आप लोग जाधा जाधा लाइक करें शेर करें नहें जरूर चैनल को सबस्क्राइब करें थेंक्यू झाल झाल